रज़ा और आमिर दूसरे दोस्तों के साथ गली में क्रिकेट खेल रहे थे। जब रज़ा ने छक्का मारा और बॉल सीधी जाके छत पर सोए वली भाई को जा लगा। वली भाई हड़बड़ा के उठे और मुंडेर पे जाके गली में झांकने लगे तो रज़ा और आमिर को गर्दन ऊपर की तरफ उठाए पाया। जैसे ही उन्होंने देखा कि बॉल वली भाई को लगी है, वो खसियानी हंसी हंसने लगे। रज़ा ऊंची आवाज में वली भाई को मुखातिब करके बोला।
वली भाई सॉरी, वो गलती से बॉल आपकी तरफ आ गई।
वली भाई बहुत पुरसुकून अंदाज में कहने लगे।
तो आमिर भाई, ये खेलने के लिए कौन सी जगह है? बॉल किसी को भी लग सकती है।
आमिर कैच पकड़ने वाले अंदाज में हाथ उठा के कहने लगा।
बॉल तो देना वली भाई।
तो वली भाई आगे से बोले।
रुको एक मिनट, मैं आ रहा हूँ।
रज़ा सर खुजाते हुए बड़बड़ाते हुए आमिर को मुखातिब करके कहने लगा।
मुझे लग रहा है वली भाई फिर से डांटेंगे। तो मैंने आपसे कहा भी था ना कि मैदान में जाकर खेलते हैं, आप ही नहीं माने। तो मुझे क्या पता था वली भाई ऊपर सो रहे हैं।
इतने में वली भाई उनके पास पहुंच गए तो रज़ा और आमिर यक ज़बान होके बोले,
सॉरी वली भाई।
वली ने बॉल रज़ा को पकड़ाई और कहने लगे।
आप जानते हैं ना कि इस रास्ते से बहुत से लोगों का गुजर होता है, जिसमें बच्चे, बूढ़े और औरतें भी हो सकती हैं। बॉल किसी को लग जाए तो कितनी तकलीफ होगी उन्हें, और शर्मिंदगी भी। बुरी बात है ना?
ये सुनकर आमिर बोला।
वली भाई, मैंने इनसे कहा भी था कि मैदान में जाकर खेलते हैं, लेकिन ये ही नहीं माने।
रज़ा जो सर झुकाए खड़ा था, वली भाई ने उसकी तरफ देखा और बोला।
और ये जो आप ऐसे चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं तो आपको अंदाजा है कितने लोगों को आपकी तेज आवाज गिरा गुजर सकती है।
रज़ा सर खुजाने लगा और एक बेवकूफ़ाना सा जवाब पेश करते हुए बोला।
वली भाई, परिंदे भी तो तेज आवाज में चहचहाते हैं और गाय भैंस गधे भी तो इतनी तेज आवाज निकालते हैं।
वली भाई के चेहरे पर हंसी आ गई।
हाँ, परिंदे चहचहाते हैं और जानवर शोर मचाते हैं, लेकिन इंसान और परिंदों में बहुत फर्क है ना। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात क्यों कहा है, कुछ पता है आपको?
सब बच्चे खामोश थे। तो वली भाई कहने लगे।
तमाम मखलूकात में इंसान ही अशरफुल मखलूकात इस वजह से है कि अल्लाह पाक ने इंसान को अक्ल व शऊर दिया है ताकि इंसान दूसरे के दुख दर्द को समझ सके, दूसरे के काम आ सके और हर चीज़ में अक्ल से काम लें। तो अब ये तो एक आम सी बात है कि गली में खेलने से लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं। हमारे चीखने चिल्लाने से दूसरों को तकलीफ हो सकती है।
वली भाई के समझाने पर सारे बच्चे सर हिलाने लगे, जैसे कि वो समझ गए हों। तभी सामने से एक गुब्बारे बेचने वाला शख्स आता नजर आया। सारे बच्चे भाग के उस शख्स के पास गए और गुब्बारों पर झपटने लगे। वो बेचारा आदमी बच्चों से गुब्बारे बचाने की कोशिश में उछल कूद कर रहा था। बहुत सारे गुब्बारे फट भी गए, लेकिन बच्चों की हंसी ही नहीं रुक रही थी। उन्हें बहुत मजा आ रहा था। वो आदमी बच्चों के सामने बहुत बेबस था। उसके आधे से ज्यादा गुब्बारे फट चुके थे। जो हाथ में बचे थे वो भी बच्चों की उधम में उसके हाथ से छूट के हवा में उड़ गए। वो गरीब आदमी सर पे हाथ रख के जमीन पर बैठ गया। वली भाई ये सब देखते रहे। कुछ बच्चे हाथ में गुब्बारे पकड़े खिलखिला रहे थे जब वली भाई आगे बढ़े।
कितने शर्म की बात है, अभी मैंने आप सबको समझाया कि हम अशरफुल मखलूकात क्यों हैं, लेकिन शायद आपने मेरी बात एक कान से सुनकर दूसरे से उड़ा दी।
वो उस आदमी के पास जमीन पर बैठा और बहुत नरमी से पूछा।
चचा, ये गुब्बारे कितने के थे?
उस आदमी ने रोते हुए कहा।
बेटा, ये पाँच सौ के थे, मेरे बच्चों की रोजी रोटी थी।
आदमी के रोने से बच्चों को अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ और सब शर्मिंदा खड़े हो गए।
चचा, मैं आपको इन गुब्बारों के पाँच सौ रुपये देता हूँ, आप और गुब्बारे खरीद कर बेच देना।
वली की बात सुनकर सारे बच्चों का सर झुक गया। तभी रजा बोला।
नहीं वली भाई, शरारत हमारी है तो पैसे आप क्यों देंगे? इसके पैसे हम सब मिलकर देंगे।
उसने सब दोस्तों की तरफ देखा तो वली भाई ने एक नज़र सब पर डाली और कहा।
जिस जिसको लगता है उसने इतना इतना नुकसान किया है उन चचा का, वो मुझे उस हिसाब से पैसे दे दें, लेकिन वो पैसे आपके अपने होने चाहिए। ऐसे ना हो घर के सौदे सल्फ के लिए घर वालों ने दिए हों, वो आप मुझे पकड़ा दें।
सबसे पहले रजा ने जेब से सौ का नोट निकाला और बोला।
ये मेरी पॉकेट मनी है वली भाई।
इसके बाद सारे बच्चों ने एक एक करके पैसे निकालकर वली भाई के हाथ पर रखे। वली भाई ने पैसे गिने तो उसमें पचास रुपए कम थे। वो उन्होंने अपनी जेब से निकालकर मिलाए और सारे पैसे गुब्बारे वाले चचा को थमा दिए, जो उसे दुआएं देता हुआ वहां से जाने लगा। वली भाई सारे बच्चों से कहने लगे।
शरारत करना बच्चों का हक है, लेकिन ये भी नहीं कि किसी गरीब को इतना बेबस किया जाए कि वो रो कर हमें बद्दुआ दें। बद्दुआओं से डरना चाहिए।
सॉरी वली भाई।
सब ने यक जबान होकर सॉरी बोला। इतने में साहिल अपने छोटे से साइकिल पे घर के लिए सब्जियां लेते हुए आता दिखाई दिया। साहिल एक बहुत भोली शक्ल, गोलू मोलू बेवकूफ सा बच्चा था। पास पहुंचकर उसने तेज आवाज में सलाम किया।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
सब ने यक जबान होकर उसके सलाम का जवाब दिया।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
सब ने आगे बढ़कर उससे हाथ मिलाया।
तो रजा ने शरारत से पूछा।
कैसे हो गोलू?
रजा भाई, आपने फिर से मुझे गोलू बोला। आपको पता है ना ये मुझे कितना बुरा लगता है।
वो रूहान सा हो गया।
मैं तो प्यार से बोलता हूँ, और अब अगर गोलू को गोलू ना बोलूं तो क्या बोलूं?
मैं अभी अपनी अम्मी को बुलाकर लाता हूँ, वो ही आपको सीधा करेंगी।
उसकी बात सुनकर सारे बच्चे हंसने लगे।
इतने बड़े हो गए और फिर भी अम्मी से डराते हो हमें।
साहिल का मुंह फूल गया था। तभी आमिर आगे बढ़ा।
अच्छा बताओ, किधर से आ रहे हो?
साहिल बोला।
वो अम्मी ने कहा था सब्जी लेकर आओ।
आमिर गाजर को हाथ लगाकर उठाने लगा और पूछा।
तो फिर ले आए सब्जी, क्या क्या लाए हो?
आमिर भाई, हाथ मत लगाना मेरी सब्जी को।
साहिल ने उसका हाथ झटक दिया।
वरना क्या कर लोगे तुम, आमिर भी किसी से कम नहीं।
तभी वली भाई बीच में आए।
आमिर, बहुत बुरी बात है, आप उसकी सब्जी को उसकी इजाजत के बगैर हाथ नहीं लगा सकते।
साहिल ने साइकिल थोड़ी पीछे की।
वली भाई, मैं तो बस देख रहा था।
वो खिसियाना हो गया।
और तुम लोग साहिल को उसके नाम से पुकारो जो उसे अच्छा लगता है।
वली भाई के कहने पर रजा बोला।
लेकिन वली भाई, हम तो इसे प्यार से गोलू बोलते हैं।
वली भाई ने साहिल की तरफ देखा और फिर रजा को मुखातिब किया।
साहिल को ये नाम नहीं पसंद तो आप मत मुखातिब किया कीजिए।
ठीक है वली भाई।
सारे बच्चे अपने अपने रास्ते जाने लगे तो साहिल वली भाई को देखकर मुस्कुराने लगा।
बहुत शुक्रिया वली भाई, ये ले गाजर खाएं।
शुक्रिया की क्या बात है साहिल, मेरा फर्ज है और मुझे इसकी और मुझे इस वक्त खाने की तलब नहीं। आप अपनी सब्जी घर लेकर जाएं, आपकी अम्मी इंतजार कर रही होंगी।
ठीक है, मैं चलता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।
साहिल सलामो मुसाफा करके साइकिल चलाता हुआ आगे बढ़ा।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वली ने भी सलाम का जवाब दिया और वापस अपने घर की तरफ बढ़ा। सामने ही एक बिल्ली जख्मी हालत में उसके घर के दरवाजे पर खड़ी थी, जिसके पाँव से खून रस रहा था। शायद उसका कोई एक्सीडेंट हुआ होगा। वली ने जल्दी से बिल्ली को हाथों में उठाया और घर के अंदर ले गया। जल्दी से अपने बाबा को आवाज दी।
बाबा, बाबा जानी, बाबा जानी, आप कहाँ हैं?
उसके बाबा हाथ में किताब पकड़े कमरे से बाहर आए तो वली जल्दी से बोला।
बाबा जानी, इस बिल्ली को चोट लगी है।
बाबा सोफे पर बैठे और वली के हाथ से बिल्ली लेकर जख्म देखने लगे। कुछ ही देर में वली से बोले।
इसकी चोट इतनी गहरी नहीं है, आप जाके फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आएं।
वली भाग के गया, बॉक्स लेकर आया तो बाबा जानी जल्दी से रुई की मदद से बिल्ली का जख्म साफ करने लगे। जख्म साफ करके उस पर दवाई लगाई और वली से कहा।
बेटा, जाके किचन से एक कटोरे में दूध डालकर ले आओ, मानो को भूख भी लगी है।
वली भाग के गया और किचन से दूध ले आया। बाबा जानी ने बिल्ली के आगे कटोरा रखा और खुद हाथ धोने चले गए।
वली वैसे ही बैठा बिल्ली को आहिस्ता आहिस्ता दूध पीते देखता रहा। जब बाबा जान आ गए तो वली को अपने पास बुलाया, उसके माथे पर बोसा दिया और कहने लगे।
शाबाश मेरे शहजादे बेटे, हमेशा ऐसे ही अच्छे काम करते रहें। अल्लाह पाक और उसकी मखलूक हमेशा आपसे खुश रहेगी इंशाअल्लाह।
वली प्यार से बाबा जान के गले लग गया।